Hello Everyone Aaj ke is video Me Hm baat krne wale hain Omnacortil Drops के बारे में, जो कि इस ड्रॉप का इस्तेमाल बच्चे की मल्टीपल ऑफ पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि एलर्जिक प्रॉब्लम होती है या किसी प्रकार का कोई दवा चल रहा होता है क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में, तो उन सभी दवाइयों के साथ इसे दिया जाता है। जो भी प्रॉब्लम होती है उनको बहुत जल्दी क्योर करने में, रिकवरी करने में काफ़ी कारगर होता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Omnacortil Drops के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Omnacortil Drops, जो कि 10 एम एल की पैकिंग होती है, मैक्लोइड्स कंपनी के बनाए हुए मेडिसिन है। 40 से 50 रुपए की प्राइस में बहुत ही आसानी से आपके पास के मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो जाता है। Omnacortil Drops में आपको एक ही कॉम्बिनेशन मिलता है, prednisolone sodium phosphate. Prednisolone sodium phosphate जो कि एक तरीके का कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। यह एक तरीके का स्टेरॉइड सॉल्ट है। इसका इस्तेमाल एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉब्लम और ऑटोइम्यून डिसऑर्डरों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ इसे और भी बहुत से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि एलर्जिक डिसऑर्डर होता है, जो कि त्वचा में लालीपन या त्वचा में खुजली होना, त्वचा में लाल चकत्ते हो जाना या किसी प्रकार की कोई दवा रिएक्शन कर जाती है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इसे मल्टीपल ऑफ स्किन इन्फेक्शनों में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, या किसी प्रकार का कोल्ड का फ्लू, वायरल फीवर होता है बार बार, तो उन सभी दवाइयों में इसे चलाया जाता है। इसके साथ ही साथ ही अर्थराइटिस के कंडीशनों में भी इस्तेमाल किया जाता है। हड्डियों से जुड़ी किसी प्रकार का कोई रोग होता है तो उन सभी पर्पज़ों में भी इसे इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो इन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा भी इसका इस्तेमाल जो कि प्रेडनिसोलोन है, यह एक तरह का कॉर्टिकोस्टेरॉइड सॉल्ट है। इसका इस्तेमाल अस्थमा के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि सांस लेने में दिक्कत होती है, सांस सही से ना ले पाते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है, तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसके अलावा रूमेटॉइड अर्थराइटिस, अल्सरेटिव कोलाइटिस, इसके अलावा Crohn disease, multiple sclerosis, cluster headache के साथ ही साथ ऑटोइम्यून हेपेटाइटिस और, और भी बहुत से डर्मेटोमाइकोसिस जैसे कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। यह मेडिसिन अकेले नहीं ली जाती है। यह मेडिसिन जो भी आपकी कोई प्रॉब्लम है उससे जुड़ी हुई बीमारी से जुड़ी हुई और भी दवाइयों को चलाया जाता है, उसके साथ इस मेडिसिन को दिया जाता है, जिससे जो भी प्रॉब्लम होती है वह बहुत जल्दी रिकवरी करने में कारगर होती हैं। इस मेडिसिन का इस्तेमाल मल्टीपल ऑफ पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार और पेशेंट की क्या कंडीशन है उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म करते हैं और उस मेडिसिन को इस मेडिसिन को चलाया जाता है, दोनों को कंबाइन करके देते हैं। इस मेडिसिन का इस्तेमाल डॉक्टर के देख रेख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही इस्तेमाल करें। यह मेडिसिन किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। इसका डोज का कंफर्मेशन भी डॉक्टर की देख रेख में करें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज़ में दे रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। साइड इफेक्ट की बात करें तो अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, भूख ना लगना, चेहरे पे सूजन, जोड़ों में दर्द होना, त्वचा में लालीपन, बेचैनी होना, पसीने बहुत ज़्यादा आना, इस तरीके के साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकता है, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। तो यही था OmnacortilDrops के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.